हेलो बच्चा पार्टी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग बेहतर होंगे। आप सभी का फिर से एक बार मैं स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल gaur classes पर। तो आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में हम करने वाले हैं Differentiation. Differentiation का जो बेसिक कंसेप्ट है वो ऑलरेडी हम समझ चुके हैं। वैसे Differentiation होता क्या है उसमें हमने ये समझा था कि Differentiation होता क्या है, साथ में हमने समझा था कि जो फर्स्ट प्रिंसिपल मेथड है वो किस तरह से बनता है, और फिर उसकी हमने एप्लीकेशन करी थी लास्ट वीडियो में, जिसमें एक्सरसाइज हमने करी थी 11.1। तो आज यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ बेसिक फार्मूलाज के बारे में जो आपको डायरेक्टली लर्न करने हैं, ठीक है। क्योंकि अगर हम सारे के सारे क्वेश्चंस अगर हम उससे करने लगे, फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट से करने लगे, तो बहुत टाइम उसमें लग जाएगा। फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट नहीं, फर्स्ट फर्स्ट प्रिंसिपल मेथड, ठीक है। फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट Differentiation में आता है ट्वेल्थ क्लास में। तो फर्स्ट प्रिंसिपल मेथड जो है ये हम आ, सारे क्वेश्चंस में नहीं करने वाले हैं। तो यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस में हम समझेंगे कि उस मेथड की हेल्प से आप डेरिवेटिव कैसे डिराइव कर सकते हो। ये फार्मूला जो यहाँ पर लिखे हुए हैं ये किस तरीके से फार्मूलाज आए हैं, लेकिन सारे फार्मूलाज हम उससे नहीं करेंगे। कुछ को आपको डायरेक्टली याद करना है ताकि आगे जाके हम उनको यूज़ कर सके। साथ ही इस वीडियो में हम करेंगे जो प्रोडक्ट रूल क्या होता है, चेन रूल क्या होता है, क्वोशेंट रूल क्या होता है, इन सब के बारे में भी डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट जो फार्मूला हमारे पास आपको दिखाई दे रहा है कि d by d x of x raise to power n, यानी अगर x raise to power n का इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ चेंज आपको निकालना है तो उसके लिए हमारे पास क्या फार्मूला होता है, ये जो n होता है पावर में, पावर में n आगे आ जाता है और x की पावर एक कम हो जाती है। यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना जरूरी है कि जो x है वो वेरिएबल है और जो n है यहाँ पर कांस्टेंट है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी ज़रूरी है, ठीक है। यानी अगर मैं यहाँ पर डेरिवेटिव करना चाहूँ कि x की पावर फाइव का अगर मेरे को डेरिवेटिव करना है तो क्या हो जाएगा, उसमें फाइव आगे आ जाएगा, x की पावर एक कम हो जाएगी, ठीक है, इस तरीके से होगा। तो इसको हम पहले फार्मूले से, फर्स्ट प्रिंसिपल मेथड से समझ लेते हैं कि ये आया कैसे। तो हमारे पास फंक्शन है एफ एक्स, फंक्शन हमारे पास f x equals to x raise to power n, इसका हमें डेरिवेटिव करना है यूजिंग फर्स्ट प्रिंसिपल मेथड करते हैं। तो उस फर्स्ट प्रिंसिपल मेथड में हमने क्या समझा था कि एफ डैश एक्स होता है limit h tends to zero f x plus h minus f x divided by h. तो अगर आप इस फार्मूले को यहाँ अप्लाई करोगे तो x की पावर n की जगह यहाँ पर आ जाएगा x प्लस एच की पावर n माइनस x की power n divided by h। अब इसको आपको सिंप्लीफाई करना है। अब इसको सिंप्लीफाई करने के लिए आपको क्या आना चाहिए, आपको आना चाहिए कि ये x प्लस एच की पावर अगर n को हम सिंप्लीफाई करेंगे तो उससे हमारे पास आता क्या है। तो अगर आप लोगों को ध्यान हो इसमें कि इसमें देखो आप इसको डायरेक्टली सॉल्व तो कर नहीं सकते हो डायरेक्टली, क्योंकि यहाँ पर पावर n है, हमें पता नहीं कि n की वैल्यू टू है, थ्री है, फाइव है, सिक्स है, सेवन है, क्या है। तो हमने लिमिट में एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी, लिमिट में एक प्रॉपर्टी हमारे पास थी कि अगर limit x tends to a होता है और यहाँ पर x की पावर n माइनस ए की power n divided by x minus a होता है, तो हम इसका फार्मूला लिख सकते थे। यहाँ पर क्या होता था, n आगे आता था और a की पावर n माइनस वन हो जाती थी। इस तरह का फार्मूला था। तो आपको इसको इस फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है। अब इसमें कन्वर्ट करने का मतलब क्या है, ये जो x प्लस एच आ रहा है, इस x प्लस एच को ख़त्म करके यहाँ पर सिंगल एक वेरिएबल होना चाहिए। तो मैं यहाँ पर मान लेता हूँ कि जो x प्लस एच है उसकी जगह पुट कर दिया मैंने यहाँ पर y, ठीक है। तो यहाँ से जब h की वैल्यू आप निकालोगे तो क्या आएगी, y माइनस एक्स। तो यहाँ पर लिमिट हमने लिखा, लिमिट आ गया h की जगह लिख दिया y माइनस एक्स। यहाँ पर x प्लस एच की जगह क्या बन गया, y की पावर n, इसको हम x की पावर n ही रहने देते हैं। यहाँ पर जो h है इस h की जगह लिख दिया हमने y माइनस एक्स। अब देखो ये वाला फॉर्मेट और ये वाला फॉर्मेट क्या बिल्कुल सेम नहीं आ गया, पावर दोनों की सेम आ गई। यहाँ पर x की जगह यहाँ पर y है और a की जगह यहाँ पर x है, लेकिन क्या हुआ, फॉर्मेट तो सेम ही है ना। तो नीचे भी ऐसे ही है y माइनस एक्स, यहाँ पर था x माइनस है, यहाँ भी x माइनस है, यहाँ भी y माइनस एक्स, यहाँ भी माइनस y माइनस एक्स, और लिमिट क्या हो रही है, y tends to a, y tends to x, यहाँ पर क्या आ रही है x टेंड्स टू ए। मतलब बिल्कुल सेम फॉर्मेट बना है, बस क्या करना है आपको x की जगह पर a को रिप्लेस करना है। तो जो आंसर इसका था एन ए की पावर एन माइनस वन, तो यहाँ पर क्या बनेगा एन एक्स की पावर एन माइनस वन। और यही तो हमने डेरिवेटिव अभी समझा था कि इसका डेरिवेटिव ये होता है। तो इस तरीके से फर्स्ट प्रिंसिपल मेथड से हमने देखा कि भाई इसका डेरिवेटिव करने पर ये आ गया, यानी अगर हमें x की पावर फाइव का डेरिवेटिव फाइंड करना है, d by d x of x की पावर फाइव, तो हम क्या करेंगे, फाइव आगे आ जाएगा, x की पावर एक कम हो जाएगी, फाइव एक्स की पावर फोर। इस तरीके से आप इनका डेरिवेटिव कर सकते हो, ठीक है। x की पावर अगर आपको टेन का निकालना है तो क्या करना है, टेन आगे करना है, x की पावर एक कम करनी है। तो बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, इसको हम बोलते हैं पावर फार्मूला, ठीक है। अब इसके अलावा जो और हमारे पास फार्मूलाज थे वो कौन-कौन से हैं, यहाँ पर है d by d x of constant. Constant मतलब जिसके अंदर एक कांस्टेंट टर्म होती है, जैसे आप डेरिवेटिव करना चाहो टू का तो डेरिवेटिव टू का हो जाएगा जीरो, क्योंकि उसके अंदर एक्स है ही नहीं, एक्स है ही नहीं तो उसमें अगर एक्स की वैल्यू पे कुछ चेंज होगा भी तो कुछ फर्क पड़ना नहीं, वो तो टू का टू ही रहना है। तो वहाँ पर इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ चेंज कुछ नहीं होता, इसलिए कांस्टेंट का डेरिवेटिव जीरो होता है। खाली कांस्टेंट होना चाहिए, उसके साथ कुछ होना नहीं चाहिए, ठीक है। उसके बाद d by d x of x, खाली यहाँ पर एक्स है तो इसमें आप यही वाला रूल अप्लाई कर सकते हो जो हमने एक्स की पावर एन का किया है, यही रूल अप्लाई करके आप देखोगे कि इसका डेरिवेटिव निकल जाएगा वन। सेम यहाँ पर d by d x of root x, root x का मतलब क्या होता है, एक्स की पावर वन बाई टू, तो एक्स की पावर वन बाई टू आ रही है, यानी यहाँ भी आप पावर फार्मूला लगाओगे तो पावर फार्मूला लगा के आपके पास ये डायरेक्टली बन जाएगा।
और उसके बाद है वन अपॉन एक्स की पावर एन। अगर एक्स की पावर एन नीचे हो जाए, अगर एक्स की पावर एन नीचे हो जाए तो हम इसमें लिखते हैं इसका डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स की power n plus one with negative sign. जैसे मान लो आपके पास आता है वन अपॉन में एक्स की पावर सिक्स, तो एक तरीका तो ये है कि मैं इसको एक्स की पावर माइनस सिक्स कर दूं और फिर इसमें यही वाला पावर फार्मूला लगा दूं, तो इसके अकॉर्डिंग क्या बनेगा इसका डेरिवेटिव, माइनस सिक्स आगे आएगा, एक पावर इसकी कम होगी, फिर इस पावर को आप नीचे लाओगे, इस तरीके से आप लिखोगे। ये वाला फार्मूला क्या कह रहा है, ये वाला फार्मूला कह रहा है कि आप इसको डायरेक्टली ऐसे लिख दो ना, क्यों ये सारे झंझट में पड़ रहे हो। अगर आपको ये फार्मूला याद है तो आप इसको डायरेक्टली ऐसे लिख दो। देखो प्लस की जगह माइनस साइन हो गया, यहाँ पर ये प्लस था माइनस साइन हो गया, अगर यहाँ माइनस होगा तो प्लस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर फार्मूले में ऊपर यहाँ पर वन गलत लिखा हुआ, वन नहीं आता एन आता है, तो यहाँ पर आएगा आपके पास एन अपॉन में एक्स की power n plus one, n मतलब जो भी पावर थी, पावर कितनी थी सिक्स, सिक्स आ गया इधर, और एक्स की पावर एन प्लस वन यानी सिक्स प्लस वन, तो एक्स की पावर आ गई आपके पास सिक्स प्लस वन। तो अगर आपको ये डायरेक्टली फार्मूला याद है तो आप डायरेक्टली ही यहाँ पर लिख सकते हो। और ये सारे के सारे फार्मूले वन से लेकर फाइव तक ये सारे पावर रूल के ऊपर ही डिपेंड करते हैं। पावर रूल अगर आपको पता है तो ये सारे के सारे फार्मूले आपको बड़े आराम से याद हो जाएंगे। इनको डायरेक्टली याद रखने का फ़ायदा ये है कि आपको बार बार पावर रूल लगाना नहीं पड़ेगा। जैसे आपने इसका कर दिया one upon root root x का डेरिवेटिव आपको याद है कि जो one upon two root x होता है, तो आपने सीधा इसका डेरिवेटिव लिख देना है। आपको ये नहीं करना कि भाई एक्स की पावर हाफ है, फिर आप हाफ को आगे लाओगे डेरिवेटिव करने के लिए, एक्स की पावर फिर एक कम करोगे, फिर इसको नीचे लेके जाओगे, ठीक है, यहाँ पर इसको नीचे लेकर आए, फिर आपने लिख दिया इसको वन अपॉन में टू रूट एक्स। तो आपको ऐसे करने की ज़रूरत नहीं है अगर आपको डायरेक्टली फार्मूला याद है तो, ठीक है। उसके बाद आता है फिर हमारे पास ई की पावर एक्स। ई की पावर एक्स का डेरिवेटिव कह रहा है ई की पावर एक्स ही होगा, कोई चेंज नहीं होता। सबसे बढ़िया फंक्शन, जितने भी फंक्शन है ना, सबसे बढ़िया फंक्शन होता है जिसमें वो कहता है भैया कोई मेरे को पंगा लेना ही नहीं है, आप कुछ भी करते रहो, किसी को चेंज करते रहो, कैसे भी चेंज करते रहो, मैं तो जैसा हूँ वैसा का वैसा ही रहूँगा, मेरे साथ कोई पंगेबाजी नहीं। तो इसका डेरिवेटिव में कुछ चेंज नहीं होता, ई की पावर एक्स का ई की पावर एक्स ही रहता है। अब कैसे रहता है ये, इसको भी हम समझ लेते हैं एक बार, इसको भी हम समझ लेते हैं एक बार फर्स्ट प्रिंसिपल मेथड से। तो यहाँ पर फंक्शन हुआ हमारे पास ई की पावर एक्स, तो हमें अब डेरिवेटिव फाइंड करना है, ठीक है, एफ डैश एक्स हमें फाइंड करना है। तो limit h tends to zero, e की पावर बनेगा एक्स प्लस एच, जहाँ जहाँ एक्स था वहाँ पर एक्स प्लस एच करना है, माइनस ई की power x divided by h. अब ये ई की पावर एक्स प्लस एच को आप ऐसे भी तो लिख सकते हो ना, आप ऐसे भी तो लिख सकते हो ई की पावर एक्स इंटू ई की power h. Laws of exponent लगा दिया आपने। लॉज ऑफ एक्सपोनेंट में क्या होता है कि जब दो का बेस सेम होता है तो पावर ऐड हो जाती है, पावर ऐड करके पहले दे रखी है तो उसको आप अलग अलग कर दो, ठीक है। अब यहाँ से ई की पावर एक्स यहाँ भी है, ई की पावर एक्स यहाँ भी है, तो ई की पावर एक्स निकाल दो आप कॉमन।
यहाँ रह गया e की power h minus one divided by h। अब लिमिट की जो प्रॉपर्टी है, लिमिट बहुत ज़रूरी है, अगर आप ये करना चाहते हो क्वेश्चंस तो लिमिट आपको आनी ज़रूरी है। लिमिट में एक फार्मूला हमने पढ़ा था कि लिमिट x टेंड्स टू अगर ज़ीरो होता है, e की power x minus one upon x होता है, तो ये वन के बराबर होता है। तो यहाँ पर देखो limit h tends to zero है, e की पावर h है, नीचे भी h है, यहाँ पर x टेंड्स टू ज़ीरो था तो यहाँ भी x था, यहाँ भी x था, मतलब यही सेम फॉर्मेट अप्लाई हो रहा है यहाँ पर। ये e की पावर x ये एक्स्ट्रा है, इसको ऐसे के ऐसे रहने देंगे हम। यहाँ पर e की पावर x इंटू में इसकी जगह आ जाएगा वन, आंसर आ जाएगा e की पावर x। तो जब अभी हम एफ एक्स यानी e की पावर x दिया हुआ है उसका जब डेरिवेटिव करते हैं तो उसके डेरिवेटिव में कोई भी चेंज नहीं होता है, उसका डेरिवेटिव एज इट इज़ ही रखते हैं। उसके बाद चलते हैं हमारे पास जो नेक्स्ट डेरिवेटिव है वो भी इसी से रिलेटेड है, वहाँ पर एक्सपोनेंशियल फंक्शन ही है लेकिन इन टर्म ऑफ ए है। तो यहाँ पर इसका आंसर होता है ए की पावर x log a, यहाँ लॉग ए एक्स्ट्रा लग जाता है, इसमें भी लगता है लॉग ई, लेकिन लॉग ई की वैल्यू वन होती है इसलिए उसको लिखो या मत लिखो कुछ फ़र्क पड़ता नहीं है। इसके अलावा इनमें से इसके अलावा एक डेरिवेटिव यहाँ पर मिसिंग है। अगर हम एक डेरिवेटिव और लेते हैं यहाँ पर लॉग एक्स, लॉग एक्स का डेरिवेटिव होता है वन बाय एक्स, इसको भी आप फार्मूले की लिस्ट में ऐड कर लेंगे। लॉग एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, वन बाय एक्स। अब यहाँ पर जो लॉग एक्स लिखा हुआ है ना, कैलकुलस में जब भी आप लॉग एक्स लिखते हो तो इसके बेस में ई होता है, ठीक है, log x to the base e। तो आप बेस यहाँ पर लगाओ या मत लगाओ, ये अंडरस्टूड होता है कि यहाँ पर बेस में इसके ई होता है। तो इसका डेरिवेटिव करेंगे आ जाएगा वन बाय एक्स। ये कैसे आता है इसको भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर फंक्शन है हमारे पास लॉग एक्स, इसमें लगाया हमने first principle method, limit h tends to zero log of x plus h minus log x divided by h। अब लॉग की जो प्रॉपर्टी थी, लॉग की प्रॉपर्टी में हमने क्या पढ़ा था, लॉग की प्रॉपर्टी कहती है अगर आपके पास ऐसे होता है log a minus log b, तो आप इन दोनों को इकट्ठा करके ऐसे लिख सकते हो ए अपॉन बी। तो यहाँ पर भी बीच में माइनस लगा हुआ है, लॉग इसमें भी है, लॉग इसमें भी है, तो आप इन दोनों को इकट्ठा कर सकते हो। आप ऐसे लिख सकते हो लॉग एक्स प्लस में h डिवाइडेड बाय एक्स, ठीक है। अब यहाँ से थोड़ा सा हमने इसमें मॉडिफिकेशन करना है। क्या करना है, जो लॉग एक्स प्लस एच है इसको लिख दिया हमने one plus h upon x, ठीक है, one plus h upon x divided by h, इसका एलसीएम लेंगे, यही तो सेम आएगा ना। अब लॉग की एक प्रॉपर्टी जो लिमिट में हमने यूज़ करी थी, लिमिट में हमने क्या पढ़ा था कि लिमिट अगर x tends to zero है और log one plus x upon में x है तो ये वन के बराबर होता है, यानी जो यहाँ पर होता है वही यहाँ होना चाहिए, ठीक है, जो यहाँ होता है वही यहाँ पर होना चाहिए और उसी की लिमिट होनी चाहिए। तो यहाँ पर कह रहा है कि h अपॉन एक्स है, अब यहाँ h अपॉन एक्स है तो यहाँ पर भी आपको x एक चाहिए। अब x आप चाहिए तो आप कैसे करोगे, x यहाँ पर आ गया और x यहाँ पर आ गया। लिमिट में आप चेंज करो या मत करो, क्योंकि आप लिमिट अगर ऐसे लिख रहे हो कि h tends to zero है, मैं अगर x को यहाँ पर डिवाइड करता हूँ तो यहाँ भी डिवाइड करूँगा तो बात तब भी वही आनी है h x tends to zero. तो अगर आप चेंज करके लिख देते हो वेल एंड गुड, नहीं भी लिखते हो तो कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर ये वाली प्रॉपर्टी लगाने के लिए मैं क्या करता हूँ, अगर मैं इसको चलो लिख भी देता हूँ तो मैंने इसको ऐसे लिख दिया log one plus h upon x divided by h upon x into one upon x, ये वाला x मैंने अलग लिख दिया। अब यहाँ पर मैं लिमिट वाली प्रॉपर्टी लगाता हूँ तो ये सारा का सारा पोर्शन हो गया वन, तो one into one by x, answer आ गया वन बाय एक्स। तो ये हमने डेरिवेटिव पढ़ा था कि log x का डेरिवेटिव होता है वन अपॉन में x। तो इस तरह से आप log x का डेरिवेटिव भी फाइंड कर सकते हो यूजिंग फर्स्ट प्रिंसिपल मेथड। तो जि-, जितने भी डेरिवेटिव मैंने अब तक बताए हैं उनका स्क्रीनशॉट होपफुली आपने ले लिया होगा, नहीं लिया है तो अभी ले लो, नहीं लिया है तो अभी ले लो भाई स्क्रीनशॉट। स्क्रीनशॉट में हमने यहाँ पर एक टर्म और लिखनी थी एट, और उसके बाद था यहाँ पर log x का डेरिवेटिव, ये हो गया वन बाय एक्स। इसके अलावा एक फार्मूले में यहाँ पर गड़बड़ थी, इधर एन आएगा। अब ये परफेक्ट है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और ये सारे बेसिक डेरिवेटिव हैं, ये जब तक आपको याद नहीं है तो यकीन मान लो कि आपको डेरिवेटिव करना आएगा नहीं, ये याद होने ज़रूरी है। अब ये आपने याद कर लिए, उसके बाद हम चलते हैं कुछ रूल्स के ऊपर कि आपको कुछ रूल्स फॉलो करने हैं, बेसिक रूल्स फॉलो करने हैं। तो वो रूल, सबसे पहला रूल की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहला सम और डिफरेंस का रूल होता है। यहाँ तो प्रोडक्ट और आ गया, चलो हम पहले यहाँ पर सम और प्रोडक्ट, सम और डिफरेंस समझ लेते हैं। सम और डिफरेंस का मतलब है कि अगर आपके पास कोई दो फंक्शन है, एक एफ एक्स है और एक जी एक्स है, ये कह रहा है कि इन दोनों का सम करके आपको डेरिवेटिव करना है, ठीक है, दोनों का सम करके डेरिवेटिव करना है। तो भाई सम करके डेरिवेटिव कर लो या आप डेरिवेटिव करके फिर सम कर दो, रिजल्ट सेम ही रहेगा। यानी आप ये कर सकते हो कि आपने एफ डैश एक्स लिखा, मतलब पहले वाले का डेरिवेटिव कर दिया प्लस में दूसरे वाले का डेरिवेटिव कर दिया, तो ये बन गया आपके पास इसका आंसर। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहता हूँ कि मेरे को डेरिवेटिव चाहिए x की पावर थ्री प्लस में log x का, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर x की पावर थ्री का डेरिवेटिव करूँगा। X की पावर थ्री मतलब जो बेसिक वाला रूल है, सबसे पहला जो पावर फार्मूला हमने पढ़ा था x की पावर n वाला, वो लगा दो। तो उसके हिसाब से थ्री आगे आएगा, x की पावर एक कम हो जाएगी। Log x का डेरिवेटिव वन बाई एक्स, तो इसका डेरिवेटिव अलग कर दिया, इसका डेरिवेटिव अलग कर दिया, आंसर हो गया। ऐसे अगर मान लो डिफरेंस रूल हम अप्लाई करें, डिफरेंस में क्या कहता है कि अगर दो फंक्शन आपके पास दिए हुए हैं, एक एफ एक्स और एक जी एक्स, और दोनों को माइनस करके फिर उसको डिफ्रेंशिएट करना है, तो यहाँ पर भी आप ऐसे ही कर सकते हो, f dash x minus g dash x. ठीक है, बीच में अगर माइनस का साइन यहाँ पर होगा माइनस, तो यहाँ भी माइनस लग जाएगा, और इस तरह से आप इसका डेरिवेटिव कर सकते हो। बहुत सिंपल से रूल है, बहुत सिंपल से रूल है। लेकिन हम बात करते हैं प्रोडक्ट रूल की। अब प्रोडक्ट रूल में आपको दो फंक्शन दिए हुए हैं, एफ एक्स और जी एक्स, उनका अगर आपको डेरिवेटिव करना है तो उनका डेरिवेटिव सीधा सीधा ऐसे नहीं होगा कि भाई पहले का डेरिवेटिव कर दो, दूसरे का डेरिवेटिव कर दो और दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, आंसर आ जाएगा। नहीं, बिल्कुल नहीं होगा भाई, ऐसे डेरिवेटिव नहीं होगा। इसके डेरिवेटिव में क्या करते हैं हम, पहले वाले का डेरिवेटिव करते हैं और दूसरा वाला फंक्शन एज इट इज़ लिख देते हैं, जैसा वो है वैसे का वैसे लिख देंगे, कोई चेंज नहीं करना हमें उसके अंदर। फिर प्लस का साइन लगाएंगे, उसके बाद जो पहला फंक्शन है उसको हम एज इट इज़ लिखेंगे, दूसरे वाले का डेरिवेटिव कर देंगे, यानी इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन कर देंगे। एक बार पहले का डेरिवेटिव करेंगे, दूसरा एज इट इज़ रखेंगे, प्लस का साइन लगेगा, फिर पहले वाले का एज इट इज़ रखेंगे, दूसरे वाले का डेरिवेटिव कर देंगे। जैसे हमने अभी डेरिवेटिव करा एक्स स्क्वायर और लॉग एक्स का, तो यहाँ पर अगर ये दोनों मल्टीप्लाई में है तो पहले आप डेरिवेटिव करेंगे एक्स स्क्वायर का, तो ये आ जाएगा टू एक्स, लॉग एक्स का आपको कुछ नहीं करना, ऐसे का ऐसे ही लिख देना है, प्लस अब आपको क्या करना है, x square as it is लिखना है और लॉग एक्स स्क्वायर का लॉग एक्स का करेंगे तो वन बाई एक्स आ जाएगा, इसको इससे सॉल्व करेंगे, ये आपके पास आंसर आएगा। उसके बाद आगे सिंप्लीफिकेशन का प्रोसेस होता है, कुछ कॉमन निकालना है तो निकाल दो, नहीं निकल रहा है तो मत निकालो, ठीक है, वो एक अलग मैटर है, लेकिन डेरिवेटिव आपका हो चुका है। अब जब क्वोशेंट रूल की हम बात करेंगे तो क्वोशेंट रूल के अंदर भी क्या करना है, यहाँ पर दोनों फंक्शन डिवाइड में होने चाहिए, यहाँ दोनों फंक्शन डिवाइड में होने चाहिए। तो इसमें क्या करते हैं, ऊपर वाला पोर्शन तो आपको याद करना बड़ा आसान है अगर आपको ये याद हो गया। यहाँ पर बस आपको प्लस की जगह हटा के माइनस लगाना है, और उसके अलावा इसमें रह क्या गया, उसके अलावा रह गया कि जो डिनोमिनेटर है उसमें डिनोमिनेटर का आपको स्क्वायर कर देना है, जो यहाँ डिनोमिनेटर दिया हुआ है उसी का स्क्वायर आपको यहाँ कर देना है, बन गया क्वोशेंट रूल। तो अगर मैं इनका वो करना चाहूँ डेरिवेटिव, तो एक्स स्क्वायर का हो गया टू एक्स लॉग एक्स, बीच में माइनस साइन आ जाएगा, एक्स स्क्वायर ऐसे ही लॉग एक्स का one by x divided by log x का होल स्क्वायर, इधर इससे कैंसिल हो जाएगा, ये आपका डेरिवेटिव हो गया। उसके बाद उसको सिंप्लीफाई कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। तो सम रूल हो गया हमारे पास, डिफरेंस रूल हो गया हमारे पास, प्रोडक्ट रूल हो गया हमारे पास, क्वोशेंट रूल हो गया। अब उसके अलावा एक रूल और रह गया जो इन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चेन रूल। हर क्वेश्चन में एक तरह से वो रूल लगता है, हर क्वेश्चन में वो रूल लगता है।
यहाँ पर क्या हो रहा है भाई, मिट क्यों रहा है ये, d by d t d by d x of f t, तो d by d x of f t d t by d x. ऐसे कहना चाह रहा है ये कि अगर आपको एफ टी का डेरिवेटिव करना है डी बाई डी एक्स मतलब विद रिस्पेक्ट टू एक्स करना है, विद रिस्पेक्ट टू एक्स मतलब वही एक्स में अगर कुछ चेंज हो रहा है तो टी में क्या चेंज हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर खाली टी नहीं है, एफ टी है। अब इसमें हम क्या करेंगे, पहले हम डेरिवेटिव करेंगे इस पूरे फंक्शन का, पहले इस पूरे फंक्शन को देखेंगे इसमें क्या रेट ऑफ चेंज हो रहा है। अब इसमें जो रेट ऑफ चेंज हो रहा है वो हमने लिख दिया d by d x of f t. अब उसके बाद जो इसके अंदर एक वेरिएबल आ रहा है टी, फिर उसमें भी तो आपको चेक करना पड़ेगा कि उसके अंदर भी क्या चेंज आ रहा है। तो उसके अंदर जो चेंज आ रहा है वो बन गया d t by d x. यानी आप ऐसे समझ सकते हो कि अगर आपके पास जैसे हमने अभी फंक्शन लिया, मैं इसको ऐसे लिख दूं लॉग एक्स स्क्वायर और मैं इसके एक होल पावर भी ले लेता हूँ फाइव, इसका Differentiation करना है, ठीक है, इसका Differentiation करना है। तो चेन रूल क्या कहता है कि भाई सबसे पहले तो आप काम करो, सबसे पहले हमेशा होल पावर से स्टार्ट करना है। होल पावर किसी भी क्वेश्चन में दे रखी हो, सबसे पहले आपको वहीं से स्टार्ट करना है। उस पावर में आपको पावर रूल लगाना है उसको सॉल्व करने के लिए। तो क्या होगा, फाइव आगे आएगा और फिर इसकी होल पावर एक कम हो जाएगी जैसे पावर रूल में होता है। तो ये वाला जो फंक्शन है ये as it is f x की तरह ट्रीट होगा, तो इसको आपको एज इट इज रखना है अभी लॉग ऑफ एक्स स्क्वायर और फिर इसकी पावर हो जाएगी फोर। एक बार में एक डेरिवेटिव कंप्लीट करना है। चेन क्या कहती है, चेन क्या कहता है कि भाई चेन बनाते हुए चलना है Derivatives की, ठीक है। सो सबसे पहले स्टार्ट कहाँ से करना है, सबसे पहले तो हमें समझना है कि स्टार्ट कहाँ से करना है। स्टार्ट हमेशा करना है आपको होल पावर से। तो होल पावर आप आगे लाओगे, एक पावर कम कर दोगे, फंक्शन जैसा है कैसा भी हो, टेढ़ा मेढ़ा उल्टा सीधा जैसे भी हो, उसमें कुछ चेंज नहीं करना। लॉग एक्स स्क्वायर लिखा तो लॉग एक्स स्क्वायर लिख देना, कुछ और लिखा होगा तो वो लिख दो। तो ये हो गया हमारे पास इस पावर रूल लगाकर इसका डेरिवेटिव। अब उसके बाद इस पावर को आप छोड़ दो, पावर का काम खत्म, ठीक है, इसका रोल फिनिश, ठीक है, अब इसका रोल फिनिश। अब नया कैरेक्टर आएगा, नया कैरेक्टर कौन सा आ गया, इसको अगर आप छोड़ा तो फिर आपका फंक्शन आया लॉग। अब एक कैरेक्टर हमारे पास है लॉग, इसका हमें डेरिवेटिव करना है। लॉग का डेरिवेटिव हमने क्या सीखा, लॉग का डेरिवेटिव सीखा हमने वन अपॉन में एक्स, लेकिन वहां पर होता क्या है, वहां पर होता है लॉग एक्स होता है, यहाँ पर ये एक्स होता है, तो इसका डेरिवेटिव होता है वन अपॉन एक्स। अगर मैं इस एक्स की जगह कर दूं एक्स स्क्वायर तो डेरिवेटिव में भी आ जाएगा वन अपॉन एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पर इंटू लगाएंगे, चेन बनानी है, ठीक है, कंटिन्यूस रखना है उसको, प्लस माइनस साइन नहीं, कंटिन्यूस रखना है, तो वन अपॉन एक्स स्क्वायर, ये डेरिवेटिव आ गया आपके पास लॉग का, ठीक है, एक्स स्क्वायर की जगह एक्स स्क्वायर आपने लिख दिया। अब इसका भी कैरेक्टर खत्म, ठीक है, इसका भी रोल फिनिश। अब डायलॉग है इसके एक्स स्क्वायर के, तो अब एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव कहता है भाई मेरा डेरिवेटिव होता है टू एक्स, तो लिख दो मेरे को ऐसे कैसे, क्या दिक्कत है, तो एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव हो गया टू एक्स। अब और तो कुछ नहीं बचा। X को भी लिया जाता है वैसे, लेकिन x का डेरिवेटिव वन होता है, इसलिए मैं इन टू में अगर वन कर दूं तो उसका कुछ फ़ायदा नहीं है, इसलिए नॉर्मली हम x को लिखते नहीं हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम चेन रूल प्रॉपर बात करें तो x तक हमें पहुंचना होता है और x का जब डेरिवेटिव हो जाता है तब हमारा ये जो रूल है ये फिनिश हो जाता है। उसके बाद बस चीज़ों को सिंप्लीफाई करना है, जो कटता है काट देना है, जो बचेगा उसको मल्टीप्लाई कर लेना है। जैसे यहाँ टू से फाइव को मल्टीप्लाई कर दोगे टेन अपॉन में एक्स और लॉग एक्स स्क्वायर की पावर फोर, इस तरह से आपका चेन रूल बनता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट रूल है, हर क्वेश्चन में आपको ये लगाना पड़ेगा, आपको लास्ट जो फंक्शन है एक्स वहाँ तक आपको पहुँचना पड़ेगा। अब वहाँ तक पहुँचने के लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि आप ये समझो कि स्टार्ट कहाँ से करना है। स्टार्ट अगर सही नहीं हुआ तो एंड तो बिल्कुल सही होगा नहीं। स्टार्ट हमेशा करना है होल पावर से। होल पावर से स्टार्ट करके फिर इसका काम खत्म। फिर आएंगे आप फंक्शन पर। फंक्शन में जो भी आपको स्टार्टिंग में दिया है, लॉग पहले दिया है तो लॉग को करो, अगर कुछ और पहले दिया है तो आप उसको करो। तो जिसका भी डेरिवेटिव यहाँ पर होगा पहले उसको करना है, फिर उसके बाद उसका एंगल हो या उसका आर्ग्यूमेंट हो या जो भी है उसके अंदर जो फंक्शन होता है फिर उस पर पहुँचेंगे। बारी बारी से एक एक करके ना परतों को खोलते जाएंगे। जैसे एक बॉक्स होता है, इस बॉक्स में एक बॉक्स के अंदर बॉक्स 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 के अंदर आप प्रैंक करते हो अपने फ्रेंड्स के साथ, तो उस फ्रेंड को आपको अगर गिफ्ट चाहिए तो वही उसे बॉक्स खोलने पड़ेंगे। तो यहाँ आपको डेरिवेटिव करना है तो यहाँ बॉक्सेस आपको खोलने पड़ेंगे और बॉक्सेस खोल के आपको एंड में मिलेगा एक्स, और उसका डेरिवेटिव करके आपको आपका इनाम मिलेगा, आपको आपका आंसर मिलेगा और नंबर मिलेंगे पूरे पूरे। तो चेन रूल मेरे ख्याल समझ में आ गया होगा। तो आज की इस वीडियो में हम यही पर करते हैं, जो भी इसके अंदर मैंने बेसिक फार्मूलाज बताए हैं उनको आप अच्छी तरह से लर्न कर लें, ताकि अगली वीडियो आने से पहले ये सारे फार्मूलाज आपको याद हो। और एक्सरसाइज 11.2 जब हम करेंगे तो ये फार्मूलाज आपको याद होंगे, तो आप मेरे साथ साथ क्वेश्चंस कर सकते हैं, इवन मेरे से पहले भी करके रख सकते हैं, फिर चेक कर सकते हैं कि वीडियो के साथ कि आपके आंसर कितने सही हैं और कितने गलत हैं। ठीक है, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.